माइक्रोसोफ्ट के सह संस्थापक पॉल एलेन ने अपना बहुत बढ़ सपना पूरा कर लिया है एलेन ने अपने लिए दुनिया का सबसे बड़ा हवाई जहाज बन बाया है उन्होंने इसका नाम स्ट्रेटो लॉंच रखा है एलेन ने पहली बार अपने इस महत्वा कांक्षी हवाई जहाज की तस्वीरें जारी की इस हवाई जहाज के डैने 385 फीट चौड़े यानि फुटपॉल के मैदान से बढ़े हैं इंधन के बगेर 5 लाग पॉंट वजन वाले इस जहाज में 5 लाग पॉंट वजन का इंधन भरा जा सकेगा इसका अधिक्तम वजन 13 लाग पॉंट तक हो सकता है इस हवाई जहाज की उचाई 50 फीट यानि ये 6 मंजला इमारत जितना उचा होगा इस जहाज में 28 पहिये और 6 747 जैट इंजन है इस हवाई जहाज को खड़ा करने के लिए 60 मी जितनी जगह चाहिए होगी करीब से देखने पर ये किसी पहाड जैसा दिखता है किसी भी देश में इसे उतारने के लिए विशेश हवाई पटी और हैंगर बनाने होंगे सियेटल सर, हॉप के मालक एलेन ने ये हवाई जहाज और्बिटल 80 के नामक सैटेलाइन बनाने वाली कमपनी के साथ मिलकर इसका निर्मान किया है इस हवाई जहाज में 1000 पाउंड का रॉकेट लगा है जो छोटे मूटे उपग्रह को अंतरिक्ष में भेजने में सक्षम है करीब 35,000 फीट की उचाई पर पहुँचने पर ये रॉकेट अपने से अंतरिक्ष में एयर लांच हो जाएगा कमपनी के अनुसार एयर लांच छोटे मूटे उपग्रह अंतरिक्ष में भेजने का सबसे सस्ता और सुगम तरीका होगा गुद्वार को जारी बयान में स्ट्रेटो लांच के सीईओ जियां फ्लॉड ने कहा कि उनकी कमपनी ग्राहकों को लचीली सुविधाई देने के व्यापक विकल्पों पर विचार कर रही है फ्लॉड ने कहा कि आने वाले हफ्तों और मही नौ में वो इस हवाई जहाज के जमीनी परीक्षन करेंगे दुनिया में अपनी तरह के इस पहले विमान का पहला लांच प्रदर्शन 2019 के शुरुआत तक होने की संभावना है इस दौरान इसमें यात्रा के दौरान इसके पाइलट, क्रू और स्टाफ इत्यादी की सुरक्षा से जुड़े परीक्षन किये जाएंगे अगर आपको हमारा यह विडियो अच्छा लगा हो तो फ्लीज इस विडियो को लाइक, कॉमेंट और शेय कीजिए ऐसी ही और रोचक खबरे देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को थांक यू